Mathematical Reasoning ये सबसे ज्यादा इग्नोर किए जाने वाला चैप्टर है। अगर जेई के एस्पेक्ट से देखा जाए तो बच्चे इसको इग्नोर, बहुत छोटा चैप्टर है ना, लास्ट में पढ़ाया जाता है, लेकिन यार सबसे ज्यादा स्कोरिंग चैप्टर है। एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, दो लेक्चर फाउंडेशन में खूब ज्यादा लगेगा तो ढाई लेक्चर, समझ आ गया, और एक क्वेश्चन आपका फिक्स हो जाएगा। मैं आपको जेई पीवाईक्यू दूँगा, आप देखना कैसे क्वेश्चंस धुआँ धुआँ कर दोगे। तो Mathematical Reasoning जो है बहुत छोटा सा चैप्टर, एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, और इसमें कैलकुलेशन भी नहीं है ना, सिर्फ लॉजिक है, चैप्टर्स के अंदर लॉजिक है। सबसे पहले इसमें जो हम लोग बात करेंगे that is, uh, Statement का। Statement का कोई भी सेंटेंस मैथमेटिकली Statement कब कहलाता है? कोई भी सेंटेंस Statement कब कहलाता है? जब वो क्या हो, आइदर ट्रू और फॉल्स, आइदर ट्रू और फॉल्स, बट not both. दोनों नहीं होना चाहिए, दोनों नहीं होना चाहिए। अगर किसी के लिए ट्रू हो रहा है, किसी के लिए फॉल्स हो रहा है, तो वो सेंटेंस Statement नहीं होगा। समझ आ रहा है क्या? कोई भी सेंटेंस मैं बोल रहा हूँ, हर टाइम जोन में हर पर्सन के लिए हर समय क्या होगा? अगर वो ट्रू है तो ट्रू होना चाहिए, फॉल्स है तो फॉल्स होना चाहिए। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कह रहा हूँ कि two plus two equals to four, तो हर एक पर्सन के लिए टू प्लस टू क्या होगा? फोर होगा। चाहे दुनिया में कभी भी इस सेंटेंस को बोला जाएगा तो ये क्या होगा? ट्रू ही होने वाला। कभी ये फॉल्स हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो ये क्या है? Statement है। मैं टू प्लस टू फाइव बोल रहा हूँ, टू प्लस टू क्या बोल रहा हूँ? फाइव बोल रहा हूँ। तो ये हमेशा क्या होगा? फॉल्स होगा। किसी के लिए ट्रू हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। किसी के लिए ट्रू नहीं हो सकता है। तो ये क्या है? Statement है। क्या है? Statement है। मैं बोल रहा हूँ square of, square of a number is even, और मैं एक बार बोल रहा हूँ कि square of a number is always even. बताइए, हेलो हेलो, बताइए, square of a number is even, ये Statement है? बोलिए, square of a number is always even, always वाला कि विदाउट ऑलवेज वाला? ऑलवेज वाला Statement है? Statement है? हाँ सर, ऑलवेज वाला Statement है। मैं फॉल्स Statement बोल रहा हूँ ना, मैं फॉल्स Statement बोल रहा हूँ, बोलो ना, क्योंकि हमेशा इवन नहीं होता है। मेरी बात एकदम फर्जी है, सरासर गलत है, आया ना। लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि square of a number is even, तो इवन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो जब ऐसा होने लग जाए कि किसी के लिए तो ट्रू होगा और किसी के लिए फॉल्स होगा, वहाँ ऑलवेज नहीं बोले ना, तो इवन हो भी सकता है, इवन हो सकता है, तो वो Statement नहीं होगा। कोई दिक्कत? कुछ शायद आपके नोट्स में हमने दे रखा था कुछ सेंटेंसेस जिनको पता करना था कि Statement है कि नहीं है। Three plus two equals to five, three plus two equals to five बोलो, है क्या? है क्या? अच्छा every square is a rectangle every square is a rectangle बोलो। Every square is a rectangle बिल्कुल सही बात। और ये Statement के साथ साथ क्या है? ट्रू Statement क्या है? True statement three plus two equals to six अरे बोलो। बोलो ना। समझ आ रहा है क्या? समझ आ रहा है? Three plus two equals to six ये Statement है क्योंकि फॉल्स है। फॉल्स Statement है। अच्छा every square is a rectangle every square is a rectangle अरे बोलो। हाँ सर, एकदम सही है। सबके लिए सही है। Statement है और ट्रू भी है। All prime numbers are odd all prime numbers are odd बोलो। जो मैं बोल रहा हूँ सेंटेंस क्या सभी प्राइम नंबर ऑड होते हैं? बोलो। All prime numbers are odd all prime numbers का बात करें। ना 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 ना। एक ऐसा भी प्राइम नंबर है जो इवन होता है। मेरा सेंटेंस क्या है? गलत है, सरासर गलत है। मेरा सेंटेंस क्या है? सही है क्या? और सबके लिए गलत है। मैं जो बोल रहा हूँ, कभी भी सुनेगा कोई भी तो ये गलत होगा। तो क्या है? Statement है। Statement है। और मैं बोलता कि prime numbers are odd, prime numbers are odd, ये होता क्या? ऑड हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। तो इस केस में ये Statement नहीं होता। फर्क समझो, फर्क समझो, बोलो। क्लियर हो रहा है क्या? कोई दिक्कत वाली बात? कोई दिक्कत वाली बात? अच्छा, अब कोई भी Statement अगर ट्रू है, कोई भी Statement अगर ट्रू है तो उसको बोलते हैं वो कि वैलिड Statement है। क्या है? वैलिड Statement है। और अगर वो फॉल्स है तो उसको बोलते हैं कि इनवैलिड है। क्या है? इनवैलिड। अरे भैया कोई Statement है तो वो क्या होगा? या तो ट्रू होगा या फिर फॉल्स होगा। दोनों तो एक साथ हो नहीं सकता। क्या दोनों हो सकता है क्या? बट not both, दोनों एक साथ हो नहीं सकता। और जब दोनों एक साथ हो नहीं सकता, या तो जब ट्रू है तो उसको वैलिड बोलेंगे और जब फॉल्स होते है उसको इनवैलिड बोलेंगे। Is it clear? अब इसमें हमने Statement के अंदर कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है कि जैसे variable time, variable time like क्या क्या, टुडे, टुमारो, है ना, यस्टरडे, अगर ये सब आ जाए, ये सब आ जाए किसी सेंटेंस के अंदर, ये सब वेरिएबल टाइम आ जाए तो फिर ये एज ए Statement काउंट नहीं होता है। मैं बोल रहा हूं कि today is Tuesday, today is Tuesday, तो ये मेरा सेंटेंस अगर लेक्चर में रिकॉर्ड हो गया और कोई बच्चा कल देखेगा तो क्या इस मेरा सेंटेंस सही है? नहीं, आज तो सही है, कल सही नहीं होगा, सात दिन बाद फिर से सही हो जाएगा। तो कभी तो सही हो रहा है, कभी सही नहीं हो रहा, दोनों पॉसिबिलिटीज हैं। तो क्या टुडे वाला सेंटेंस Statement कहलाएगा? नहीं कहलाएगा सर। तो जहां पर ये सब आ गए, पर ये सब आ गए, ये Statement में काउंट नहीं होता है। जैसे today is Tuesday, today is Tuesday, है ना।
tomorrow is Wednesday, ये सब Statement होगा। बोलो बोलो। अच्छा, सेंटेंस लाइक जिसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अपना भाव प्रकट किया जा रहा है, क्वेश्चन पूछने वाले सेंटेंस को क्या बोलते हैं? इंट्रोगेटिव। भाव प्रकट करने वाले को एक्सक्लेमेटरी। समझ आ रहा है क्या? या फिर इंपरेटिव सेंटेंसेस, ये सब भी जो है ना, ये सब भी जो है, ये ना एक एक डब्बा डाल करके या आपके नोट्स में है ना ये सब चीजें, क्या क्या बोलो, कौन कौन से? इंट्रोगेटिव है ना, इंट्रोगेटिव, और कौन से? एक्सक्लेमेटरी, मैट्री, टी ई आर वाई, जो भी हो। उसके बाद इंपरेटिव, इंपरेटिव, बोलो, ये सब जो होंगे Statement में काउंट नहीं होंगे। ये भी आ गया तो Statement में काउंट नहीं होगा। बोलो ना, क्लियर हो रहा है क्या? क्लियर हो रहा है? तो दो तीन बातें, पहले तो Statement का क्लियरिटी आ गया ना एकदम, कोई समस्या है इसमें? नहीं बोल रहा यार, टफ है। बताइए Statement किसको बोलेंगे? Statement किसको बोलेंगे? या तो ट्रू हो या फिर फॉल्स। फिर हमने बोला कि कोई भी Statement ट्रू और फॉल्स है तो भैया उसका Truth Table हम बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं? Truth Table. कैसे बना सकते हैं बताओ? Truth Table कैसे बना सकते हैं? कैसे बनाया जा सकता है? कोई भी Statement या तो ट्रू होगा या फिर फॉल्स होगा। अगर एक Statement है, एक Statement है तो क्या होने वाला है बताइए? कोई Statement पी है तो या तो ट्रू होगा या फिर फॉल्स होगा। अगर दो Statement है, अगर दो Statement है, है ना, दो Statement हो सकता है, बताइए। अरे बोलो, पी और क्यू क्या होगा? दोनों ट्रू हो सकता है, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स, पहला फॉल्स दूसरा ट्रू, समझ आ गया? और क्या हो सकता है? और क्या हो सकता है? फॉल्स फॉल्स, समझ रहे हैं? अगर तीन Statement है, तीन Statement है, बताइए, तीन Statement है तो क्या होगा? बोलो। ट्रू, तीन Statement लेते हैं, पी क्यू एंड आर, क्या क्या हो सकता है? तीनों ट्रू, फिर बोलो फॉल्स, फिर क्या हो सकता है? समझ रहे हैं? फॉल्स ट्रू ट्रू, अरे बोलो और क्या हो सकता है? हमने देखो ध्यान से देखो तो इसमें, इसमें हमने क्या करवाया, एक को फॉल्स करवाया, अब कितने को फॉल्स करवाते हैं? दो को, तो क्या हो जाएगा? True false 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 true false, हाँ या ना? बोलो बोलो बोलो, फॉल्स फॉल्स ट्रू, और आखिरी वाले में फॉल्स फॉल्स फॉल्स, क्योंकि यहाँ पर दो को फॉल्स कराएँ और तीसरे वाले, आखिरी वाले में हमने तीनों को फॉल्स करवा दिया। सही सही समझ आ रहा है क्या? तो अगर एक Statement है तो इसमें ध्यान से देखिए दो रो बन रहा है। अगर दो, दो Statement है, दो Statement है तो ध्यान से देखिए कितना, चार बन रहा है। तीन Statement है तो कितना बन रहा है, कितना बन रहा है, ध्यान से देखो टोटल कितना बन रहा है, आठ बन रहा है। कितना बन रहा है? तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये टू के पावर वन बन रहा था, ये टू के पावर टू बन रहा था, ये टू के पावर थ्री बन रहा था। अगर एन Statement होंगे तो कितने बनेंगे रो? टू के पावर एन। कितने बनेंगे? टू के power n. Is it clear? अच्छा, ये हुआ Statement, ये हुआ उसका Truth Table. किसी भी Statement के ट्रूथ वैल्यू को बदल देना is called negation. क्या कहलाता है? Negation. इसको मिटाएँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब कुछ है आपके नोट्स में। और किसी हाँ जी, नहीं मिला है? मैं क्या कह रहा हूं? Negation. मैं क्या कह रहा हूं? Negation. हाँ, क्या कह रहे हैं बोलो, Negation क्या है? अगर कोई स्टेटमेंट ट्रू है तो क्या कर देना है उसको? फॉल्स कर देना है। पी इसके Negation को ऐसे करेंगे नहीं क्या? अगर पी ट्रू है तो ये Negation पी क्या हो जाएगा? फॉल्स, और ये फॉल्स है तो ये क्या हो जाएगा? ट्रू। ध्यान रखना, सेट्स अगर आप पढ़े हैं तो पैरेलल सेट्स की भी एक दुनिया चलेगी। एनसीईआरटी में इस Mathematical Reasoning के अंदर सेट्स का एक भी कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व नहीं है, सेट्स का एक भी कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व नहीं है। समझ आ रहा है क्या? लेकिन क्या है कि हम लोग सेट्स के कॉन्सेप्ट को यूज करके इसके क्वेश्चन को हैक किया करेंगे। समझ आ रहा है? कहीं भी आप देखोगे तो इसके कॉन्सेप्ट में सेट्स इन्वॉल्व नहीं होता, लेकिन सवाल करने में सेट्स का कॉन्सेप्ट यूज हो जाएगा। Negation क्या है? Negation को हम लोग कंप्लीमेंट्री डैश की तरह ट्रीट करेंगे। बोलो, आगे हम कंपाउंड स्टेटमेंट पढ़ेंगे जिसमें एंड और होगा, एंड को इंटरसेक्शन की तरह ट्रीट करेंगे, और को यूनियन की तरह ट्रीट करेंगे। बोलो ना, चले देखें। अच्छा, राम is honest, अगर इसका Negation लिखना है तो ट्रूथ वैल्यू को बदलना होगा। Negation को लिखने के लिए क्या किया जाता है कि जनरली not लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है? नॉट। एक और चीज हो सकता, दो और चीजें हो सकती हैं इसके जगह पर। नॉट के जगह अगर भारी भरकम अंग्रेजी यूज करना चाहे तो किताब वाला क्या करता है, it is not the, not the case that, case that लिखता है, और फिर या लिखता है it is false that, it is false that, ऐसे लिखता है। जैसे राम is honest तो Ram is not honest, simply खत्म था। लेकिन किताब वाला थोड़ा सा कलाकारी कर देता है, बोलता है कि it is not the case that Ram is honest, it is false that Ram is honest. ये उसका Negation हो गया। Root two is a rational number, statement है, root two is a rational number, statement है कि नहीं है? इसका Negation लिखना है तो क्या लिखना होगा? Root two is not a rational number, it is not the case that root two is a rational number, it is false that root two is a. Clear हो रहा है क्या? बोल भैया, बहुत बढ़िया। तो ये छोटी छोटी बातें बच्चा पांच सात मिनट में हमने आपको डिस्कस कर दिया। कोई दिक्कत? सच में? बहुत बढ़िया।